निरस्त हो गया, इसका मतलब जमीन मुक्त हो गई, इसका मतलब हरीश पाठक और कुसुम पाठक किसी भी प्रकार के एग्रीमेंट से मुक्त हो गए। इसका मतलब हरीश पाठक और कुसुम पाठक अगर वो जमीन बेचते तो सीधे राम मंदिर को, राम मंदिर के लिए ट्रस्ट को 2 करोड़ रुपए में सीधा बेचते, 2 करोड़ रुपए में सीधा बेचते। वो सुल्तान अंसारी और रवि मोहन तिवारी को क्यों बेचते? 16.5 करोड़ रुपए की चोरी और भ्रष्टाचार के लिए यह खेल हुआ। प्रति सेकंड 5.5 लाख रुपए और प्रति मिनट 3 करोड़ 30 लाख रुपए की चोरी के लिए सब कुछ हुआ। ये तो एग्रीमेंट ही कैंसिल हो गया। यही तो मैं सवाल पूछ रहा था, लेकिन भाजपा ही झूठ पे झूठ बोले जा रहे थे, झूठ पे झूठ बोले जा रहे थे। मैं हैरान था, वो बड़े कॉन्फिडेंस से कहते हैं, चिल्ला चिल्ला के झूठ बोलते हैं। तो ये एग्रीमेंट कैंसिल हो गया था, इसीलिए इस बैनामे में इसका कोई जिक्र नहीं था, वरना ये लिखा होता कि 50 लाख की पेशगी ली गई। अब यहां तो 2 करोड़ रुपए ट्रांसफर हुआ है, 1.5 करोड़ ट्रांसफर होता बैनामे में। तो ये बात थी। तो अब मैं दिखाता हूं चंपत राय जी ने पहले दिन कितने भोले बालक की तरह सामने आके, पहली बात तो उन्होंने कहा मेरे ऊपर 100 साल से आरोप लग रहा है, यानी पैदा होने से पहले लोग उनको जानते थे कि ये आरोपी हैं, उनके जन्म से पूर्व उनको जानते थे कि वो आरोपी हैं। कह रहे थे 100 साल से, मतलब जब वो पैदा भी नहीं हुए थे तब से आरोप लग रहा है उनके ऊपर। देखिए इनकी असलियत देखिए। कह रहे थे मैं स्टडी करूंगा।
Yes, I accept, I ready, you also you do it.
ये चंपत का बयान है।
आप अपना काम करिए, हम अपना काम करेंगे।
जब कोई कॉन्ट्रैक्ट था ही नहीं तो उसका पालन करने की आवश्यकता क्या है, ये कह रहा है।
नहीं करना, अभी स्टडी करेंगे।
ये क्या कह रहे हैं, एक मिनट रोक देना। ये कह रहे हैं, पहला झूठ इनका दिखाइए। इनसे जब आप लोगों ने पूछा तो ये कह रहे हैं कि हम स्टडी करेंगे, यानी ये बेचारे भोले बालक हैं, इनको कुछ नहीं पता था। जैसे ही आप लोगों ने कैमरा लगाया, चंपत राय जी जो बहुत जो तपस्वी हैं, त्यागी हैं, अविवाहित हैं, और भाजपा की थ्योरी है कि ईमानदार रहने के लिए आप लोगों को अविवाहित रहना पड़ेगा, तो वो कह रहे हैं कि हम स्टडी करेंगे इस पेपर की। आगे बढ़िए।
नहीं करना, अभी स्टडी करेंगे।
झूठ नंबर 2 देखिए।
You cannot have that agreement stamped on a paper with a 10 rupee stamp. This agreement copy which Sanjay Singh has been showing to the media has a 10 rupee stamp on it. You cannot have a land agreement of 18.5 crores on a 10 rupee stamp paper. So clearly this is forged.
तो ये हमारी भाजपा की प्रवक्ता बहन जी कह रही थी कि 10 रुपए के स्टाम्प पे कैसे संजय सिंह कागज दिखा रहे हैं एग्रीमेंट का, जबकि वो 1 करोड़ 29 लाख के स्टैंप पे एग्रीमेंट हुआ था।
फर्जी है।
आजकल ई स्टैंप निकलता है, डिजिटल India है, लेकिन बहन जी को पता नहीं था और भाजपा में काम करती हैं तो झूठ बोलने के लिए कहा गया होगा, तो इसलिए बहन जी ने झूठ बोला। ये दूसरा झूठ।
17/9/2019 इसको जो है हम लोगों ने फिर 9 लोगों ने इसका एग्रीमेंट
अब सुनिए, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अब सुनिए, एक मिनट एक मिनट रुको।
कह खुद चंपत राय आया था
अब सुनिए, जो चंपत राय कहते हैं हम स्टडी करेंगे, हमें कुछ नहीं पता, उनके बारे में सुल्तान अंसारी प्रॉपर्टी डीलर क्या कह रहा है, सुनिए ध्यान से।
17/9/2019 इसको जो है हम लोगों ने फिर 9 लोगों ने इसका एग्रीमेंट कराया अपने नाम 2019 में।
तो 19 में तो क्या रेट आया?
2 करोड़ रुपया 19 में जो है इसका रेट आया।
1 करोड़ से 2 करोड़ कैसे हुआ?
क्योंकि समय इतना अंतराल जो है बढ़ा, उसके हिसाब से जिससे हमारे एग्रीमेंट हुआ उससे ये डील हुई कि भाई हम 2 करोड़ में देंगे, 1 करोड़ में हम नहीं देंगे।
सर्किल रेट बढ़ गया।
सर्किल बढ़ गया, 2 करोड़ रुपये में हमारी उनकी डील हो गई।
फिर 2019 को चलिए 2 करोड़ में, ठीक है। अब इसके बाद के ट्रस्ट आपके कब संपर्क में आया है?
उसके बाद जब ट्रस्ट हमसे आज से 3-4 महीना पहले जब बात हमारी हुई तो कई चक्र में बात हुई हमारी उनसे कि हमको ये ज़मीन लेना है। तो हमारी उनकी जब बात हुई तो हमारा उनका जो है 18.5 करोड़ रुपए में ये डील हो गई। कि हमारे में चंपत राय जी थे और ट्रस्ट के 2-3 सदस्य और थे जिसको हम नहीं जानते हैं क्या है।
तो उसमें किससे बात हुई थी?
जी
तो क्या बातचीत हुई थी आप लोग?
बातचीत ये हुई कि हमको आपकी ज़मीन लेना है, तो हमारा उनका जो है 18.5 करोड़ रुपये में तय हो गया।
तो 18.5 करोड़ रुपए में तय हो गया। और तय किसने किया? चंपत राय जी ने।
3-4 महीने पहले।
3-4 महीने पहले जो भोले बालक हमारे खुलासे के बाद कह रहे थे कि मैं स्टडी करूंगा, मैं बहुत भोला हूं, मुझे कुछ नहीं पता, मैंने तो सुल्तान अंसारी का नाम नहीं सुना, उसकी शक्ल नहीं देखी। ये प्रॉपर्टी डीलर बता रहा है चंपत राय जी आए थे और 18.5 करोड़ रुपए में जमीन तय करके गए थे। अब मैं फिर अपनी बात को दोहराता हूं, मेरे ऊपर 1000 हमले करो भाजपाइयों, लेकिन चंदा चोरों को जेल भिजवा के मानूंगा, ये 16.5 करोड़ रुपए इस देश के गरीब राम भक्तों ने अपना पेट काट के मंदिर के निर्माण के लिए दिया है। ये 16.5 करोड़ रुपए वापस करो, देश के करोड़ों हिंदुओं से माफी मांगो और प्रभु श्री राम का मंदिर जल्द से जल्द वहां बनना चाहिए। ये चोरी और भ्रष्टाचार के वजह से राम मंदिर का काम रुका हुआ है। तो राम मंदिर की द्रोही भाजपा है, राम मंदिर के काम में रोक लगाने वाले ट्रस्ट के लोग हैं, राम मंदिर में चोरी करने वाली भाजपा और उनके साथ के लोग हैं। एक पेपर और है, लेकिन ज्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए उसका कल खुलासा करूंगा। ये रिश्ता क्या कहलाता है का जो अभी अगला सीरियल है वो कल आपको दिखाऊंगा।
सर, ये जो आप 18 मार्च 2021 वाला एग्रीमेंट कह रहे हैं जिसे निरस्त कर दिया गया था, क्या यही जब जमीन खरीदते वक्त ये वही एग्रीमेंट था क्या?
नहीं तो जमीन खरीदते वक्त एग्रीमेंट बचा कहां? जब 18 मार्च 2021 को ये एग्रीमेंट निरस्त हो गया 9 लोगों के साथ जो हुआ था, और जो ये व्यक्ति बता भी रहा है कि 2019 में ये एग्रीमेंट हुआ था 9 लोगों के नाम पे, तो जब ये एग्रीमेंट कैंसिल हो गया तो फिर जमीन खाली हो गई, फिर हरीश पाठक और कुसुम पाठक स्वतंत्र हो गए, फिर वो जमीन वो 18.5 करोड़ में बेचेंगे कि 2 करोड़ में बेचेंगे? इसका मतलब अगर ट्रस्ट सीधे उनसे बात करता तो 2 करोड़ में लेता, 18.5 करोड़ में क्यों लेता? क्योंकि 2 करोड़ में एक फ्रेश जमीन 18.5 करोड़ की कोई महामूर्ख आदमी या तो बेचेगा या तो फिर पागल होगा, दो ही परिस्थिति हो सकती है। 18.5 करोड़ की जमीन 2 करोड़ में बेचने के लिए या तो आदमी का मूर्ख होना जरूरी है या पागल होना जरूरी है। और मैं समझता हूं हरीश पाठक और कुसुम पाठक तो ऐसे हैं नहीं। तो जब वो कैंसिल हो गई एग्रीमेंट तो वो तो स्वतंत्र थे ना, उस जमीन को 18.5 करोड़ में बेचते, उन्होंने 2 करोड़ में क्यों बेची? इसलिए मैं कह रहा हूं फिर से, सुल्तान अंसारी और रवि मोहन तिवारी के अकाउंट की जांच कीजिए। जो पैसा उनके 17 करोड़ रुपए उनके खाते में गया, और बताइए 18.5 करोड़ रुपए की आमदनी हो जा रही है, और उस पर इनकम टैक्स वाले भी चुपचाप बैठे हुए थे। वो संजय सिंह के प्रेस कॉन्फ्रेंस का इंतजार कर रहे थे कि जब ये खोलेंगे तब हम इनसे पैसा वसूलेंगे।
संजय जी, इस तरह के एग्रीमेंट कितनी बार कैंसिल हुए हैं इस विवाद में, इस भूमि विवाद में? और साथ में ये कहा जा रहा है कि जो उस जमीन की जो कीमत है सर्कल रेट के हिसाब से वो 5 करोड़ से अधिक है।
वो
ऐसे में 2 करोड़ से सस्ता या 2 करोड़ में कोई कैसे दे देता, इसका क्या तर्क है?
पहली बात तो अब पुरानी सारी बातें खत्म ही कर दीजिए। अब कब एग्रीमेंट हुआ, कब कैंसिल हुआ, कब हुआ, कब नहीं हुआ, कब सोए, कब जागे, कब क्या किया, वो पुरानी सारी दास्तां और बात खत्म करते हैं। बात करते हैं 18 मार्च की ना, जिस दिन वो जमीन बेची गई उस दिन सारे एग्रीमेंट खत्म कर दिए गए, निरस्त कर दिए गए। और इसीलिए इस बैनामे के कागज में लिखा है, जो मैं 3 दिन से चिल्ला रहा हूं, लेकिन मैं हैरान भी था कि क्यों इतने भाजपाई बार बार झूठ बोल रहे हैं, इसमें कहीं नहीं लिखा हुआ है। इसीलिए इस जमीन पे लिखा हुआ है जब ये रजिस्ट्री हुई कि ये जमीन सभी प्रकार के भारों और प्रभारों से मुक्त है, इसलिए कि एग्रीमेंट कैंसिल हो चुका था उसी दिन, इसलिए लिखा हुआ है। यही मैं दिखा रहा था, बार बार यही कह रहा था कि साहब रजिस्ट्री में लिखा होना जरूरी है, रजिस्ट्री में लिखा होना जरूरी है, तो इसमें तो कहीं लिखा नहीं था, इसलिए कि एग्रीमेंट कैंसिल हो गया था। और सर्किल रेट का मतलब होता है जमीन का मूल्य जो योगी आदित्यनाथ जी की सरकार तय करती है, जमीन का मूल्य जो जिला अधिकारी तय करता है। और 18.5 करोड़ की जमीन का 5 करोड़ 80 लाख रुपए अगर कोई जिला अधिकारी जमीन का रेट निर्धारित करेगा तो आप इसका मतलब समझ पा रहे हैं आप लोग? इसका मतलब वो जिला अधिकारी उठा के अंदर कर दिया जाएगा, जेल चला जाएगा, वो स्टाम्प चोरी का मामला उसके खिलाफ बनेगा। वो 18.5 करोड़ की जमीन 5 करोड़ 80 लाख घोषित ही नहीं कर सकता। 18.5 करोड़ की जमीन 5 करोड़ में अगर वो सर्किल रेट निर्धारित करेगा, इसका मतलब वो स्टाम्प की चोरी करवाना चाहता है।
सर्कल रेट पहले डिसाइड हो गया था संजय जी, 2000।
18 मार्च 19 आप तो इतने सीनियर पत्रकार हैं भाई, 18 मार्च 2021 की लिखा पढ़ी में लिखा हुआ है 5 करोड़ 80 लाख। इसका मतलब 18 मार्च 2021 की मालियत, 18 मार्च 2021 की कीमत, 18 मार्च 2021 का सर्किल रेट 5 करोड़ 80 लाख। और स्पष्ट शब्दों में समझा दूं, 1857 का नहीं, 18 मार्च 2021 की मालियत और कीमत उस जमीन की 5 करोड़ 80 लाख थी, जिसको आदित्यनाथ जी ने निर्धारित किया था और जिसको वहां के जिलाधिकारी ने निर्धारित किया था, उनकी सरकार ने निर्धारित किया था। तो बहुत महंगा खरीदते। पहली बात तो दान पुण्य की जमीन को तो, दान पुण्य के चंदे को तो आपको कम में खरीदना चाहिए, तो बहुत महंगा अगर आप खरीदते तो 5 करोड़ 80 लाख में खरीद लेते। और फिर मुझे कहना पड़ता है भाजपाई की झूठ एजेंसियों को, वो कह रहे थे मुआवजा दिया, मुआवजा दिया। अरे भैया, मुआवजा सरकार देती है, ट्रस्ट नहीं देता है। ट्रस्ट थोड़ी मुआवजा देता है, सरकार देती है। और आप पता कर लीजिएगा, ग्रामीण जमीनों के अधिग्रहण में मुआवजा होता है 4 गुना, शहरी जमीनों के अधिग्रहण में मुआवजा होता है 2 गुना। और कितनी पढ़ाई कर करके मैं बताऊं।
ग्रामीण जमीनों के अधिग्रहण का मुआवजा सरकार अगर करती है तो 4 गुना दाम, और शहरी जमीन का अधिग्रहण करती है तो 2 गुना दाम। और इसीलिए जेवर का शहरीकरण किया गया क्योंकि किसानों को 4 गुना मुआवजा ना देना पड़े। पहली बात, ट्रस्ट के ऊपर कौन सा मुआवजे का नियम लागू होता है? वो तो सरकार के ऊपर लागू होता है। और कोई प्रश्न?
संजय जी, इसमें आपके पास इतने पुख्ता दस्तावेज हैं और आप कह रहे हैं कि इसमें बहुत बड़ी गड़बड़ हुई है, तो कोर्ट क्यों नहीं चले जाते हैं आप लोग? आपको लगता है कि जी।
ये आपका अच्छा सवाल है। मैं प्रतीक्षा कर रहा था कि भारत की सरकार, भारतीय जनता पार्टी इतने बड़े खुलासे के बाद कुछ तो शर्म दिखाएगी, कुछ तो कार्रवाई करेगी। लेकिन अब 3 दिन बीत गए, मुझे पता चल गया कि इन भाजपाइयों की आस्था प्रभु श्री राम में नहीं है, प्रॉपर्टी डीलर्स में है। अब मुझे जानकारी हो गई कि इन भाजपाइयों की आस्था भ्रष्टाचारियों में है, प्रभु श्री राम में नहीं है। अब आपने बिल्कुल ठीक कहा, इन सारे मामलों को लेके मैं कोर्ट जाने की तैयारी कर रहा हूं। इसमें मुकदमा, एफआईआर दर्ज कराने से लेके जो कुछ भी करना पड़ेगा उसको मैं अब करूंगा। मैं तो 3 दिन तक प्रतीक्षा कर रहा था कि शायद देश के प्रधानमंत्री, शायद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री या ट्रस्ट के जो जिम्मेदार लोग हैं वो कोई इसमें सच बोलेंगे, लेकिन झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ। अब ये समझ में आ गया कि भाजपाइयों की आस्था प्रभु श्री राम में नहीं है, भाजपाइयों की आस्था प्रॉपर्टी डीलर्स में है।